नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा Dictation है Jansatta Article Dictation आलेख, कहाँ गए वे फेरी वाले। नई दिल्ली, दिनांक 23 नवंबर 2020, गति 80 शब्द प्रति मिनट। आइए स्टार्ट करते हैं आज की Dictation 5 सेकंड बाद। गेट रेडी, स्टार्ट। एक समय था जब फेरी वाले अपनी किस्म किस्म की आवाज़ों से हमारा ध्यान अपनी ओर आकर्षित करते थे। अब फेरी वालों की पेट पर लात मारने के लिए बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल, बहुराष्ट्रीय कंपनियां बाजार में ऐसे उग आए हैं जैसे बारिश के दिनों में कुकरमुते। ये कहाँ से और कैसे इतनी तादाद में उग आते हैं, जहाँ फेरी वाले अपनी ऊंची आवाज़ में हमें अपनी ओर बुलाकर थोड़े बहुत नफ़े नुकसान के साथ सामान के बहाने प्यार बांटते थे, अब वहीं बड़े-बड़े स्टोर के स्पीकरों से निकलने वाली धीमी और भड़काऊ आवाज़ से दिल का भट्टा बैठ जाता है। फेरी वालों के बिना जीवन नीरस सा हो गया है। जिनकी यादों में फेरी वाले बसते हैं वे बड़े सौभाग्यशाली हैं, वरना शॉपिंग मॉल में जाना, खुद सामान चुनना, खुद सामान ढोना और खुद सामान लेकर बिल काउंटर पर पहुंचाना अजीब लगता है। फेरी वाले अपनी किस्म किस्म की आवाज़ों और बोलियों के बहाने भाषा को समृद्ध बनाते थे। सच्चे अर्थों में वे भाषा का विकास करने वाले व्यावहारिक अध्यापक होते थे। उनके शब्द भंडार, वाक्य, संदर्भ और अनुच्छेद किसी प्रवाहमय सरिता का स्मरण कराती थी। वहीं शॉपिंग मॉल में पहले से रिकॉर्ड की गई सूचनाएं हमेशा एक ही रोना रोती हैं। एक ही सूचना को बार-बार दोहराना तालाब में स्थिर दूषित जल की तरह प्रतीत होता है।
वास्तव में हमने फेरी वालों को नहीं, फेरी वालों के बहाने संस्कृति, सभ्यता, परिवेश को खोया है। लॉर्ड मैकाले ने ठीक ही कहा था कि किसी देश को गुलाम बनाने के लिए उसकी भाषा और संस्कृति को छिन्न भिन्न करना काफ़ी होता है। पैरा लच्छेदार, मज़ेदार, जानदार, शानदार और दमदार शैली में गाकर, बजाकर, सुनाकर, दिखाकर, ललचाकर बेचने की कला अगर किसी में थी तो वह था फेरी वाला। क्या याद है आपको गंडेरी वाला? वही जो आकर मोहल्ले के एक कोने में बैठ जाता था। हाथ में एक सरौता लिए वह गन्ने को छीलकर कपड़े पर बिछाता और सुरीली आवाज़ में गाकर कहता, पेट का भोजन, हाथ की टोकन, होठों से छीलो, कटोरा भर शराब पी लो। तो वहीं कचालू बेचने वाला बच्चों को कचालू पकड़ाता जाता और दुआएं देते हुए कहता, ईश्वर का तू नन्हा बंदा, खा कचालू ओ मेरे नंदा। खजूर वाला आमतौर पर शाम को आता था और दलील देता, कलकत्ते से महंगाई है और रेल में आई है। दूसरी ओर खरबूजे वाला लहक लहक कर गाता, नन्हे के अब्बा चक्कू लाना, चख के लेना, फीके या मीठे सच्ची कहना। सबसे लाजवाब तो ककड़ियों वाला था। वह ककड़ियों को पानी से तर करता रहता। लैला की अंगुलियां, मजनू की पसलियां तैर कर आई है बहते दरियाव में। दही के बड़े और पकौड़े वाला आया तो उसके इर्द गिर्द भीड़ लग जाती थी। दही के बड़े मियाँ बीवी से लड़े और खाओ पकौड़ी बनो करोड़ी। पानी के बताशे यानी गोलगप्पे वाला किसी को देखता कि जुकाम हो रहा है तो कहता, पानी के बताशे खाओ, नज़ला भगाओ। ऑनलाइन कारोबार की वजह से सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ है वह इन फेरी वालों को ही हुआ है, क्योंकि वे अधिक सामान नहीं खरीद सकते, जिसकी वजह से थोक विक्रेता उन्हें थोड़े कम मुनाफे पर सामान देते हैं। वहीं दूसरी ओर ऑनलाइन विक्रेताओं की बात करें तो वे काफ़ी अच्छी बचत पर उत्पाद को बेच हैं। विराम। आज किसी के पास अधिक वक्त न होने के कारण लोग ऑनलाइन खरीदारी करने की ही इच्छा दिखाते हैं। फेरी वालों के पास में रियायत या छूट के ज़्यादा विकल्प नहीं होते हैं और डिजाइन या नए उत्पाद भी नहीं देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से ग्राहक ऑनलाइन खरीदारी की तरफ अधिक से अधिक आकर्षित हो रहे हैं, जिसका असर सीधे सीधे फेरी वालों पर पड़ता है। आज यही मानसिकता और चलन के कारण फेरी वाले नदारद होते जा रहे हैं। हम ब्रांडेड दुकानों पर जाकर महंगा सामान बिना मोल भाव कर खरीद के आदी हो चुके हैं। जो चीज़ें ढक कर बेची जाती हैं उसे खुले में और जो चीज़ें खुले में बेची जानी चाहिए उन्हें ढक कर बेचने के चलन वाले इस उल्टे ज़माने में फेरी वाले का लुप्त होना अधिक आश्चर्यचकित नहीं करता। शॉपिंग मॉलों में जाकर फल सब्जियां भी बिना मोल भाव के ले लेते हैं, लेकिन जब बात फेरी वालों की आती है तो हम हमेशा मोल भाव करते हैं। हम भूल जाते हैं कि कुछ खुशियों के साथ मोल भाव नहीं करना चाहिए। पैरा। अब न वे फेरी वाले रहे और न उनकी तुकबंदियों वाली फेरियाँ। अब तो शॉपिंग मॉल में कंप्यूटरीकृत आवाज़ में अंग्रेजी भाषा में एक ही ध्वनि निकलती रहती है कि कृपया ध्यान दीजिए, हमारे पास आलू पर छूट है, इतने आलू खरीदें।
इतने पैसे बचाएं। यह छूट केवल बारह बजे तक है। इस तरह की सूचना मनुष्य को यंत्र बनाती है, संवेदनाओं को नेस्तनाबूद करती है। यांत्रिक खरीदारी के बहाने हम द्वीप बन जाते हैं जहां एक ग्राहक का दूसरे ग्राहक से कोई संबंध नहीं होता। पूर्ण विराम। तो दोस्तों, यह थी हमारी आज की Article Dictation जो कि 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली गई थी। आशा करते हैं आप सभी को Dictation पसंद आएगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप सभी तक पहले पहुंच सके। धन्यवाद।